बालको नमस्कार। First grade, second grade biology या साइंस विषय से तैयारी करने वाले विद्यार्थियों के लिए old paper की सीरीज आई है। इन old paper से कई क्वेश्चन एज इट इज़ आ जाते हैं और अगर एज इट इज़ नहीं आते तो ऑप्शन से कई बार क्वेश्चन और नए बन जाते हैं। तो इन क्वेश्चनों को देखना जरूरी है, जिससे आपके कई सारी चीज़ें तैयार होंगी। अपन चारों ऑप्शन के बारे में डिस्कस करेंगे। पहला प्रश्न देखो, 2011 का पेपर है rpsc first grade का। प्राकृतिक वर्णवाद का सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया था? नेचुरल सिलेक्शन कॉमन बात है। तीन वाद आपके इवोल्यूशन में मुख्य हैं, एक लेमार्कवाद है, उसके बाद में एक नेचुरल सिलेक्शन है और उसके बाद में नेचुरल सिलेक्शन दिया डार्विन ने, और एक आपके है डिब्रिज का, ह्यूगो डिब्रिज का सिद्धांत है। तीनों को पढ़ेंगे, जस्ट अभी वीडियो आएगा अपना। यहां पर आंसर आ जाएगा चार्ल्स डार्विन। कार्ट व्हील संरचना दर्शाती है। कार्ट व्हील मतलब घोड़े के जो, जो पहिया है गाड़ी का, गाड़ी का पहिया है, उसके जैसी संरचना जो दर्शाती है वो कौन सा सेल ऑर्गन दर्शाता है? तो ऐसी संरचना किसमें पाई जाती है? सेंट्रियोल में पाई जाती है। ठीक है। और राइबोसोम, लाइसोसोम, केंद्रिका, ये केंद्रिका केंद्र के अंदर का भाग है। लाइसोसोम में हाइड्रोलाइटिक एंजाइम ज़्यादा पाए जाते हैं। और राइबोसोम की जहाँ तक बात आती है तो राइबोसोम और सेंट्रियोल दोनों ऐसे कोशिकांग हैं जिनके ऊपर झिल्ली नहीं पाई जाती, झिल्ली रहित कोशिकांगों के अंदर इनका नाम आता है। माइटोकॉन्ड्रिया के बादल पाए जाते हैं। शुक्राणु, शुक्राणु के अंदर नेबेनकर्ण के रूप में माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है, अमीबा के अंदर नहीं होते। तो आंसर बचता है अंडाणु, अंडाणु के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया के बादल पाए जाते हैं, क्लाउड माइटोकॉन्ड्रियल खूब ज्यादा। The site of fertilization in woman is, स्त्री के अंदर निषेचन का स्थान कौन सा होता है? ये अपने क्लियर कर लिया था जब अपन ने पढ़ा था ओव्यूलेशन, अपन ने पढ़ा था ऊजेनेसिस, तो अब देखा था अपन ने कि अंडाशय, अंडाशय में नहीं है, अंडाशय में तो अंडा बनता है। गर्भाशय मुख, गर्भाशय मुख में तो डिलीवरी के समय बच्चा बाहर आता है, बाकी तब तो कोई दिक्कत ही नहीं है। गर्भाशय, गर्भाशय के अंदर बच्चा इम्प्लांट होता है, इसका मतलब कौन सा? फेलोपियन नलिका। और फेलोपियन नलिका को आपके ओविडक्ट भी बोलते हैं, अंडवाहिनी भी बोलते हैं। इसके अंदर भी एम्पुला स्थान है जहां पर निषेचन का काम होता है, निषेचन की प्रक्रिया होती है। चूज द ओड वन, चार में से एक अलग है उसको बताना है। माइक्रोपाइल, भ्रूण कोश और बीजांड काय। माइक्रोपाइल, भ्रूण कोश और बीजांड काय तीनों की तीनों संरचना किसकी है? तीनों की तीनों संरचना किसमें पाई जाती है? ओव्यूल के अंदर है ये। ओव्यूल के अंदर दो द्वार मुख्य होते हैं, अपर ऊपर और नीचे। एक को माइक्रोपाइल बोलते हैं, एक को चेलेजल बोलते हैं। उसके अंदर जो पूरी की पूरी सेल्स हैं जो अभी डिवीजन नहीं करके गई हैं उनको न्यूक्लियस बोलते हैं। और उसके अंदर एक सेल डिवीजन करना ही लग जाती है, एक मात्र कोशिका डिवीजन करती है तो एक एम्ब्रियो सेक का निर्माण होता है। पर ये तीनों की तीनों संरचना ओव्यूल के अंदर पाई जाती है, बीजांड के अंदर पाई जाती है। परागकण क्या हो गया? नर जनन अंग का भाग हो गया, ये तीनों मादा जनन अंग के भाग हो गए। स्पिंगोलिपिड से निर्मित संरचना कौन सी है? स्पिंगोलिपिड लिपिड से निर्मित संरचना बतानी है तो देखो माइलिन शीथ है जो आपके किस पर पाई जाती है? जब अपन न्यूरॉन की संरचना पढ़ते हैं तो उसके ऊपर माइलिन शीथ पाई जाती है, तो वो स्पिंगोलिपिड से निर्मित संरचना है। न्यूरोलीमा लेयर है, नेजल का अंदर पाए जाने वाले ग्रेन्यूल्स हैं और डेंड्रोड एक्सोन, इस प्रकार की संरचना होती है न्यूरॉन में, कोई अलग नहीं है। हिस्टामिन का स्राव करने वाली कोशिकाएं, हिस्टामिन का स्राव करने वाली कोशिकाएं कौन सी है वो बताना। देखो वो सेल कौन सी है, मास्ट कोशिकाएं हिस्टामिन का सीक्रेशन करती हैं। ये अपन ने पढ़ा था टिश्यू वाले चैप्टर के अंदर। एपिडोसाइट नहीं करती, एडिपोज संबंधित हैं, फाइब्रोसाइट फाइबर से संबंधित हैं और फेगोसाइट किसी चीज को निगलने से संबंधित हैं, कोई चीज निगलते हैं उससे संबंधित है फेगोसाइट। आम का खाने योग्य भाग है, आम में क्या खाया जाता है? अब देखो आम का बीज तो कभी खाते ही नहीं हो, बीज पत्र नहीं खाया जाता, तो फिर पुष्पासन तो आम में होता ही नहीं है, क्योंकि आम तो सत्य फल है, असत्य फलों के अंदर होता ही है। इसका मतलब क्या, गुद्देदार मध्य फल बीती है वो आम की खाई जाती है। सीधा सीधा आंसर मिल जाएगा इसका। बैक्टीरिया में पाए जाने वाले राइबोसोम का अवसादन गुणांक है। बैक्टीरिया क्या हो गया? प्रोकैरियोट। प्रोकैरियोट में कौन सा राइबोसोम पाया जाता है? सत्तर एस। यूकैरियोट में कौन सा पाया जाता है? अस्सी एस। तो सत्तर एस प्रोकैरियोट में, यूकैरियोट में अस्सी एस है। पचपन एस जो है वो मिलेगा आपको जो यूकैरियोट वगैरह के अंदर जो माइटोकॉन्ड्रिया वगैरह पाए जाएंगे, क्लोरोप्लास्ट होंगे, उनके अंदर जो राइबोसोम होता है वो पचपन एस का होता है। तो तीन याद रखना है यहाँ पर। कंपोजिट में पेपर्स किसके लिए पाया जाता है? अपन ने चार फैमिली पढ़ी थी, आपको अगर अच्छी तरह से याद है तो उन चारों रेननकुलेसी है, एपीएससी है, कंपोजिटी है, फिर आपके ग्रेमिनी है। तो जो कंपोजिटी है उसमें पेपर्स का भी प्रकार है, देखो अभी याद रखना, कंपोजिटी का गुण है पेपर्स और किसी का गुण नहीं है। तो कंपोजिटी का गुण है पेपस, किस कंपोजिट में पेपस किस लिए पाया जाता है, इस पेपस का काम क्या है वो यहाँ पर बताना है। तो देखो यहाँ पर पोलिनेशन का काम है इसका, पर कैसा? कीट परागण का मतलब नहीं है इस पेपस का, जल परागण का मतलब नहीं है, वायु परागण नहीं, वायु प्रकीर्णन, परागण से संबंधित याद रखना, वायु प्रकीर्णन शब्द इसका काम है इस पेपस का। वायु परागण वगैरह तो कीटों के द्वारा या वायु के द्वारा, जल के द्वारा, जल के द्वारा होने वाला परागण जल परागण, कीट के द्वारा होने वाला कीट परागण, वायु के माध्यम से होने वाला वायु परागण हो गया। लेकिन प्रकीर्णन मतलब बिखरना क्या है, इसका काम है। दस में आ जाएगा आंसर नंबर तीन, वायु प्रकीर्णन, एयर डिस्पर्जल। हेवर्सियन तंत्र किसकी विशेषता है? हेवर्सियन तंत्र अपने टिश्यू वाले चैप्टर में पढ़ लिया था आराम से बोन वाले के अंदर कि हेवर्सियन तंत्र केवल और केवल, केवल और केवल कहाँ पाया जाता है? स्तनियों की अस्थियों में। तो मेमल्स की बोन में, मेमल्स याद रखना और बोन्स याद रखना, इसके अंदर क्या पाया जाता है? हेवर्सियन सिस्टम पाया जाता है। बीजांड का स्थान जिसे बीजांडवर्त जुड़ता है, ओव्यूल का वह स्थान जिससे the ovule where funicle it attach, funicle या बीजांडवृत जिससे जुड़ता है वो स्थान, और ये अपना क्लियर कट बताया हुआ है, उसको बोलते हैं हाइलम या नाभिक बोला जाता है। किसको ट्रिपल टीका कहा जाता है? ट्रिपल वैक्सीन किसको कहते हैं? अपन इम्यूनोलॉजी वाले चैप्टर में पढ़ चुके हैं। ट्रिपल वैक्सीन मतलब डीपीटी, डिप्थीरिया, पर्टुसिस और ट्यूबरकुलोसिस, डीपीटी है यहाँ पर आ जाएगा ट्रिपल वैक्सीन के रूप में। इनके नाम भी बताए हुए हैं, ध्यान रखना, याद रखो। सर्टोली कोशिका पाई जाती हैं, वे सर्टोली कोशिका कहाँ पाई जाती हैं? ये क्लियर कट अपन ने पढ़ लिया था। किसमें पाई जाती हैं? टेस्टिस में पाई जाती हैं। सर्टोली कोशिका का काम क्या है? शुक्राणु जनन की प्रक्रिया के दौरान न्यूट्रिशन अवेलेबल करवाना, ये तो मेन काम है इसका। बाकी और कई हार्मोन है ना, एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन का सीक्रेशन है, आपके एंटी मुलेरियन हार्मोन है सीक्रेट करना, ये सब इसके काम है। इनमें नहीं है, ओवरी के अंदर ऐसी सेल नहीं है, वृक्क के अंदर नहीं है, किडनी के अंदर और लीवर के अंदर नहीं है। मतलब ये डेवलपमेंटल Biology वाले से क्वेश्चन है। डोट प्रोग्राम का संबंध किससे है? डोट प्रोग्राम है टीबी रोग को खत्म करने का प्रोग्राम था, तो टीबी याद रखना डोट से। मनुष्य में ज्वारी आयतन कितना है? टाइडल वॉल्यूम बहुत बार क्वेश्चन आया हुआ है, और टाइडल वॉल्यूम का नाम याद रखना आपको, मान याद रखना है, वो है 500 ml। सामान्यतया श्वसन क्रिया में ली गई ऑक्सीजन और छोड़ी गई कार्बन डाइऑक्साइड का अलग अलग मान है, वो है आपके ली गई ऑक्सीजन या छोड़ी गई कार्बन डाइऑक्साइड है, उसका मान 500 ml होता है, उसको टाइडल वॉल्यूम कहते हैं। रेजिडुअल बच गई वो 150 ml है। इस प्रकार से अलग अलग प्रकार के मान अपन ने पढ़े हैं। The embryo sac of Pinus is, Pinus का एम्ब्रियो सेक, वैसे तो देखो पाइनस क्या हो गया, एक तरीके का आपके जिम्नोस्पर्म प्लांट है, और जिम्नोस्पर्म के अंदर अगुणित होते हैं, लेकिन इस पर्सन को आरपीएससी ने डिलीट कर दिया था, तो ये पर्सन डिलीट हो गया था। मनुष्य में संतति का लिंग निर्धारण किसके द्वारा किया जाता है? आराम से बता सकते हो, अंडे के आकार से कोई लेना देना नहीं है, शुक्राणु के आकार से कोई लेना देना नहीं है, माता का लिंग गुणसूत्र निर्धारण नहीं करता। ऑफस्प्रिंग, पिता का लिंग गुणसूत्र है वो ये निर्धारित करता है कि लड़का होगा या लड़की होगी। तो अठारहवें नंबर के प्रश्न के अंदर आ जाएगा चार नंबर आंसर इसका आ जाएगा। आगे देखो, जब परागनलिका अध्यावरण से होकर प्रवेश करती है तो कहलाती है, परागनलिका है, ये ओव्यूल है, ये परागनलिका आती है। तीन प्रकार के तरीके हैं, यहाँ से प्रवेश कर जाए चेलेजोगेमी बोलते हैं, यहाँ से प्रवेश कर, कर जाए उसको पोरोगेमी बोलते हैं, यहाँ से प्रवेश कर जाए उसको बोलते हैं क्या, मीजोगेमी, मतलब बीच वाले से प्रवेश कर रही है, अध्यावरण इधर ही है ना, तो अध्यावरण के साइड से प्रवेश कर रही है उसको बोलते हैं मीजोगेमी। ये अपन ने देखा था, ट्रिक भी बनाई थी, आपको याद है तो। तो उन्नीसवें नंबर का आंसर आ जाएगा दो नंबर। बीसवां प्रश्न देखो, फर्टिलाइजिंग के लिए सत्य कथन है। अपन ने देखा था अभी स्पर्मेटोजेनेसिस वाली प्रोसेस में, फर्टिलाइजेशन प्रोसेस के अंदर कि फर्टिलाइजिन नामक एक ग्लाइकोप्रोटीन है जो कहाँ पाया जाता है, एग की सरफेस पर। एंटी फर्टिलाइजिन कहाँ पाया जाता है, वो स्पर्म की सरफेस पर। तो स्पर्म का तो कोई लेना देना नहीं है फर्टिलाइजिन से, दोनों को काट दो। वसा नहीं है, ग्लाइकोप्रोटीन है, अंडाणु में पाई जाती है, ये गलत बात है। एक ग्लाइकोप्रोटीन है ये जो कि अंडाणु की सरफेस पर पाया जाता है।
किसमें बीजांड अंडाशय से ढका नहीं रहता? अब देखो अंडाशय से ढकना नहीं ढकना दो बातें हैं, उसके हिसाब से जो बीजांड अंडाशय से ढका रहता है उसको आवृतबीजी बोलते हैं, एंजियोस्पर्म प्लांट, और जो नहीं ढका होता उसको एंजियोस्पर्म प्लांट नहीं जिम्नोस्पर्म प्लांट बोलते हैं। तो आंसर क्या आ जाएगा? जिम्नो। जिम्नो का मतलब खुला है यहाँ पर, स्पर्म का मतलब है यहाँ पर जो ओव्यूल है। पित्तरस की क्या विशेषता है, बाइल साल्ट की विशेषता क्या है, वो यहाँ पर बतानी है। इसमें एंजाइम नहीं होता, बिल्कुल यही विशेषता है इसकी खास बात है कि पित्तरस ऐसा रस है पाचन क्रिया के अंदर जिसके अंदर कोई एंजाइम नहीं पाया जाता। ट्रिप्सिन पाया जाता है, नहीं पाया जाता, ट्रिप्सिन अग्नाशय रस से संबंधित है। अम्लीय प्रकृति का होता है, नहीं होता है। लाइपेज पाया जाता है, नहीं पाया जाता इसके अंदर लाइपेज। इसका मतलब ये कि लक्षण है इसका, इसमें एंजाइम नहीं होता। पोडोसाइट कोशिकाएं कहाँ पाई जाती हैं? पोडोसाइट पाई जाती हैं। देखो अपन ने जब किडनी का फंक्शन पढ़ा था तो वहाँ पर किडनी की इस प्रकार से कैप्सूल जैसी स्ट्रक्चर थी और यहाँ पर कोई छन के जिसमें चीज़ आती थी वोमन कैप्सूल के अंदर, तो यहाँ पर क्या पाई जाती हैं? पोडोसाइट पाई जाती हैं, जो कि जो एकदम छोटे छोटे पार्टिकल हैं उनको तो छान देती है और बड़े पार्टिकल यहीं रुक जाते हैं। तो कहाँ पर ये किडनी के अंदर आपके नेफ्रॉन के वोमन कैप्सूल में एक पोडोसाइट सेल्स पाई जाती हैं। तेईस का आंसर हो जाएगा एक नंबर। जो इसका देखो न्यूमोटॉक्सिक सेंटर कहाँ स्थित होता है, सबको पता है, पश्च मस्तिष्क, अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और पश्च मस्तिष्क, तीन भाग पड़े थे अपने। तो पश्च मस्तिष्क का जो पोन्स पार्ट है उसके अंदर क्या पाए जाएंगे? न्यूमोटॉक्सिक केंद्र पाए जाएंगे, श्वसनानुचलन केंद्र अपने पढ़ लिया था ये आपके ब्रेन वाले चैप्टर के अंदर। स्टेल इंक्लूड रंब का क्या मतलब है? अपन एक बात पढ़ी थी, आपको अगर याद आ रहा है तो याद क्या आ रहा है, पित्त और पित्त के अंदर की सारी चीजें क्या कहलाती हैं? रंब कहलाती हैं। तो पित्त तो इसमें आ ही गया, मानो पित्त के बाहर की चीज को हटा दो, तो पित्त के बाहर का मतलब क्या हुआ? एंडोडर्मिस पित्त के बाहर है, उसको हटा दो यहाँ से, इस ये नहीं होगा। फिर एंडोडर्मिस यहाँ पर है और एंडोडर्मिस, एंडोडर्मिस हटा दो, इसका मतलब पित्त के बाहर ही है, तो पित्त के अंदर कौन सा? पित्त और वेस्कुलर बंडल। वेस्कुलर बंडल के अंदर क्या आ गया? वेस्कुलर बंडल के अंदर जाइलम फ्लोएम। अगला घुमा के प्रश्न और दे दे तो इसके अंदर पित्त दे दे, मान लो जाइलम पित्त plus xylem plus phloem plus मान लो मेडुलरी रेज, ऐसा कुछ दे दें तो भी इसका आंसर क्या है? ये सारे स्टेल ही हैं, रंभ ही हैं। गाय और बकरी में पाए जाने वाली अपरा है, अभी अपन डेवलपमेंटल Biology पढ़ रहे हैं, इसके अंदर अपने को ये पढ़ना है प्लेसेंटेशन, अगला वीडियो ये होगा। तो प्लेसेंटेशन के अंदर किस प्रकार का प्लेसेंटेशन पाया जाता है बकरी और गाय के अंदर, तो वो होगा बीजपत्री अपरा। ये चारों के प्रकार बताऊंगा, अभी नहीं समझ में आएगा आपको। किसको सरीसृप नुमा स्तनी कहते हैं? ऐसा मेमल है जो रेप्टाइल के जैसा होता है और वो है स्केली आंटीटर। पहला आंसर है इसका सत्ताईस में स्पाइनी आंटीटर है ना, ये वाला स्पाइनी आंटीटर को कहा जाता है, इसके लिए आंटीटर नहीं, स्पाइनी आंटीटर को कहा जाता है क्या, सरीसृप नुमा स्तनी। भरण ऊतक का मज्जा भाग बना होता है, जो ग्राउंड टिश्यू है उसका पित्त पार्ट किसका बना होता है, उससे संबंधित आपको पूछा गया प्रश्न, और वो बना होता है आपके पेरेन्काइमा का। तो 28 में आंसर हो जाएगा 2 नंबर। 29 का प्रश्न देखो, ऑक्जेंटिक सेल सीक्रेट करती हैं, एक ट्रिक बनाई थी अपन ने, H O P, H C L, oxyntic और पेराइटल, होप, होप मतलब एच सी एल का सीक्रेशन करती हैं कौन, पेराइटल बोल दो या उनको ऑक्जेंटिक सेल, ऑक्जेंटिक सेल का दूसरा नाम पेराइटल सेल है, इसलिए यहां पर आ जाएगा आंसर। 30 नंबर प्रश्न देखो, निम्न में से कौन सा प्रतिस्कंदन है, एंटीकोगुलेंट कौन सा है, इनमें से आपको बताना है। तो देखो हिपेरिन, बिल्कुल हिपेरिन एंटी हिपेरिन का यूज किया जाता है, तो ये तो है ही रक्त का थक्का जमने वाला प्रतिस्कंदन है। दूसरा हिरुडिन है, इसको भी काम लिया जाता है, हिस्टामिन नहीं है, सेरोटोनिन नहीं है, तो इसका मतलब आंसर आ जाएगा ए और बी, ए और बी का मतलब तीसरे में, तीस में सी। कैस्पेरियन पट्टी किस कोशिकाओं की विशेषता है, ये रट लेना इसको, कैस्पेरियन पट्टी है वो एंडोस्पर्म में पाई जाती है। कैस्पेरियन पट्टी अपन ने अच्छी तरह से पढ़ा था इसको, एंडोस्पर्म के अंदर, एंडोडर्मिस में, सॉरी कैस्पेरियन पट्टी एंडोडर्मिस के अंदर पाई जाती है। तो एंडोस्पर्म तो चूंकि इसमें आ गया ना, रिप्रोडक्शन वाले हायर प्लांट में आ गया, तो एंडोडर्मिस इसमें याद रखना 31 वाले के अंदर आ जाएगा आंसर नंबर 3। 32 में देखो, एक स्वस्थ मनुष्य प्रतिदिन कितनी यूरिया का उत्सर्जन करता है, तो देखो करने को तो इतनी नहीं करता, करीबन 15 से 20 ग्राम है, लेकिन यहाँ पर मिनिमम ऑप्शन 40 ग्राम दे रखा है, तो 40 ग्राम माना गया था, तो 32 के अंदर ऑप्शन है 3 सही हो जाएगा। 33 के अंदर देखो, मनुष्य गुणसूत्रों में किस समूह में वाई गुणसूत्र आता है, तो वाई गुणसूत्र आता है जी समूह में, याद रख लेना, नाम क्या आगे लगाते हैं ना, जी फलां जी फलां जी, तो इस प्रकार से वाई गुणसूत्र आ जाएगा जी। एजोला एक का उदाहरण है, एजोला क्या चीज है, एजोला एक टेरिडोफाइटा है, अपन ने पढ़ा था टेरिडोफाइटा के एग्जाम्पल, उसमें ब्रायोफाइटा, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म सभी के एग्जाम्पल पढ़े थे, तो एजोला है एक ट्राइडोफाइट, pteridophyta. H I V virus is a retrovirus, बिल्कुल एच आई वायरस क्या है, रिट्रोवायरस तो है ही, तभी जाकर बॉडी में आरएनए से डीएनए बना लेता है। आरएनए वायरस है, बिल्कुल ये बात भी सही है, डीएनए वायरस नहीं है, ये बात क्लियर हो गई। इसका मतलब सी ऑप्शन हटा दो फिर तो, सी हटा दिया, सी हटा दिया, सी हटा दिया, आंसर आ गया अपने आप ही 35 में 3 A B D. Androgen hormone का स्राव किसके द्वारा किया जाता है, अभी अपन ने पढ़ा है डेवलपमेंटल Biology के अंदर कि एंड्रोजन हार्मोन है उसका सीक्रेशन कौन करता है, टेस्टोस्टेरोन भी नाम है इसका दूसरा।
उसका सीक्रेशन करता है लीडिंग सेल। लेकिन लीडिंग सेल कब सीक्रेट करेगी? जब उसको हार्मोन मिलेगा। कौन सा? LH hormone. LH hormone कौन करेगा secrete? Anterior pituitary gland. Anterior pituitary gland क्यों करेगी? क्योंकि उसको जीएनआरएच मिला हुआ है कहाँ से? हाइपोथैलेमस से। तो हाइपोथैलेमस ने जीएनआरएच के द्वारा क्या बोला पिट्यूटरी ग्लैंड को, एंटीरियर को, कि आप एलएच रिलीज करो। एलएच जाकर लीडिंग कोशिका पर काम करेगा और लीडिंग कोशिका क्या सीक्रेट करेगी? नर जनन हार्मोन एंड्रोजन या फिर उसको टेस्टोस्टेरोन बोलते हैं, जो मानव में द्वितीयक लैंगिक लक्षणों के के लिए रेस्पॉन्सिबल है। आगे देखो, निम्नलिखित में से कौन सी सही खाद्य श्रृंखला है? खाद्य श्रृंखला सही कौन सी है? मेंढक, सर्प, बाज। बाज को टिड्डा नहीं खाता, बाज, सर्प, टिड्डा यहाँ गलत हो गया। टिड्डे से शुरू करें तो घास को नहीं, टिड्डा है, टिड्डे को घास थोड़ी खाता है, और घास से शुरू हो गए तो घास, टिड्डा, मेंढक, सर्प और बाज, इस प्रकार से तो पढ़ोगे तो आराम से इजीली हो जाएगा। अड़तीसवें नंबर में साइकस में कायिक जनन किस प्रकार का होता है? तो साइकस में भी याद रखना, आपको बता रखा था मैंने बुलबुल के द्वारा। प्रसव पूर्व पीड़ा का क्या कारण है? डिलीवरी होने से पहले लेबर पेन होता है, उसके लिए कौन सा हार्मोन जिम्मेदार है, उसका क्या कारण है, वो कारण बताना है, और उसका एकमात्र कारण है क्या? ऑक्सीटोसिन। और ये कारण नहीं पैदा होता और प्रसव पीड़ा नहीं होती है तो क्या किया जाता है? फिर इंजेक्शन लगाया जाता है ऑक्सीटोसिन का, और इंजेक्शन लगाकर इसको तैयार किया जाता है, प्रसव पीड़ा को बढ़वाया जाता है। वैसोप्रेसिन का मतलब नहीं यहाँ पर, कंस्ट्रक्टर है तो ये अपन ने पढ़ा था आपके कंस्ट्रक्टर है आपके जब किडनी के फंक्शन पढ़े थे तो आया था वैसोप्रेसिन। वैसोप्रेसिन यहाँ भी आ गया, इसका मतलब ये भी नहीं है, दो हट गए। प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन इनका मतलब नहीं है यहाँ पर। बिखरे हुए संवहन पुल निम्नलिखित से किस तरह की विशेषता है? संवहन पुल का बिखरा हुआ होना किसकी विशेषता थी? आपको पता है किसकी? एक बीजपत्री पादप में ऐसा था कि संवहन पुल हैं, वेस्कुलर बंडल हैं, वो बिखरे हुए होते हैं। पिरामिड ऑफ एनर्जी, ऊर्जा का पिरामिड सोचने की बात नहीं है, सोचने की बात नहीं, ऊर्जा का पिरामिड हमेशा सीधा होता है, क्योंकि हर ऊपर के स्तर पे जाते जाते ऊर्जा कम होती जाती है, हर अगले स्तर पे एनर्जी का लेवल कम होता जाता है। किसे थ्री एफ हार्मोन कहते हैं? फियर, फाइट और फ्लाइट, है ना, फियर, फाइट और फ्लाइट। लड़ाई के अंदर, डर के अंदर, भय के अंदर किस प्रकार का हार्मोन है उसको बोला जाता है, और आपको पता ही है एड्रेनालिन हार्मोन को बोलते हैं। स्तन ग्रंथियों का कैंसर क्या कहलाता है? अगर आपके स्तन ग्रंथियों में कैंसर होता है किसी के तो उसको क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है कार्सिनोमास। ये अपन ने पढ़ लिया था इसको इजीली, जो अपन ने कैंसर वाले रोग को पढ़ा था, किस किस प्रकार का केस है, ये ध्यान रखना, आप पता होना चाहिए। सार्कोमास किसको बोलते हैं?
ल्यूकेमियास किसको बोलते हैं और मेलेनोमा किसको बोलते हैं। पिगमेंट के अंदर है आपके, और ल्यूकेमिया का याद रखना और सार्कोमास का याद रखना। कोलसिचिन समसूत्री विभाजन को किस अवस्था में संदमित करता है? कौन सी अवस्था में कोलसिचिन हार्मोन है वो इनहिबिट कर देता है किसकी? माइटोसिस की प्रक्रिया को, और वो कर देता है आपके मेटाफेज के अंदर। तो कोलसिचिन का संबंध मेटाफेज स्टेज के अंदर है, याद रखना। विच सीक्रेट कैल्सिटोनिन, कैल्सिटोनिन अपन ने पढ़ा था जब अपन ने एंडोक्राइनोलॉजी पढ़ी थी और थायराइड ग्लैंड को पढ़ा था, तो आपके चीज़ें कुछ याद आ रही हैं तो याद रखो कि कैल्सिटोनिन थायराइड की जो सी सेल है, थायराइड की सी सेल हैं, वो क्या करती हैं? कैल्सिटोनिन का सीक्रेशन करती हैं। अग्नाशय की बी सेल, पैराथायराइड की सी सेल तो होती नहीं है, अग्नाशय की बी सेल आपको पता ही है क्या सीक्रेट करती हैं, इंसुलिन का सीक्रेट करती हैं। हिस्टोन प्रोटीन में अधिकता किसकी होती है? हिस्टोन प्रोटीन्स में अधिकता किसकी पाई जाती है? छियालीस का आंसर बताना है और छियालीस का आंसर है आर्जिनिन तथा लाइसिन दो अमाइनो एसिड हैं जिनकी मात्रा खूब ज़्यादा पाई जाती है। Histone protein H one B, H two, H two A, H two A, H two B, H three, H four, इस प्रकार की जो चैन थी ना, उनके अंदर किसकी मात्रा ज़्यादा पाई जाती है? आर्जिनिन और लाइसिन की। डेस्मोसोम किससे संबंधित है? आपको पता है डेस्मोसोम का संबंध है जंतु कोशिका के आसंजन से। जंतु कोशिका जरूर याद रखना कि डेस्मोसोम पादप कोशिका में नहीं पाया जाता, तो सेल डिवीजन से इसका मतलब नहीं है, पादप कोशिका से मतलब नहीं है, जीवाणु आसंजन से नहीं है। तो जंतु कोशिका में एक सेल के दूसरे सेल से जुड़ने के लिए आपके डेस्मोसोम नामक संरचना पाई जाती है। डीएनए का खंड जो क्रॉसिंग ओवर में भाग लेता है, ऐसा कौन सा खंड है जो डीएनए का क्रॉसिंग ओवर में भाग लेता है और उस खंड का नाम है रेकोन। रेकोन क्या है? क्रॉसिंग ओवर का मतलब दोबारा कोई नई चीज बनी, दोबारा का मतलब रिकॉम्बिनेशन हुआ, पुनर्योगज हुआ, तो रेकोन का रिकॉम्बिनेशन से हो गया। सिस्टोन और ओपेरोन आपको पता ही है, ऐसा डीएनए का खंड जिस जो दो तीन मतलब दो तीन ऐसे जीनों का संघ जो किसी कार्य को संचालित करता है, ओपेरोन हो गया। म्यूटेंट जिसमें म्यूटेशन आता है, और सिस्ट्रोन कार्य प्रणाली है ही। एक दंपति के चार लड़कियां हैं, पांचवें बच्चे के लड़का होने की कितनी परसेंट संभावनाएं हैं? पाँच हो चाहे दस हो चाहे बीस हो, हर बच्चे की यहाँ पर लड़का या लड़की होने की संभावना केवल कितनी है? पचास परसेंट है। एक द्विसूत्री डीएनए में अठारह परसेंट साइटोकाइन साइटोसिन है, तो दूसरे सारकों का प्रतिशत होगा, निकाल लो। <coughs> साइटोसिन किसके साथ जुड़ता है? जी के साथ, तो अठारह परसेंट ये हैं, तो अठारह परसेंट अपने आप जी हो गए। कितने हो गए टोटल? छत्तीस हो गए। होते कितने हैं? सौ। सौ में से छत्तीस निकाल दो, कितने बच्चे? चार और चौवन बच गए।
चौंसठ बच गए, है ना, चौंसठ बच गए। तो चौंसठ का मतलब अब चौंसठ किसमें है, ए और टी में, तो बराबर बराबर होंगे, तो बत्तीस और बत्तीस होंगे। तो ए के बत्तीस, टी के बत्तीस और सी जी के अठारह अठारह, तो ए के बत्तीस, टी के बत्तीस और ये इसमें आंसर आ जाएगा तीन नंबर। आगे देखो, निम्न में से किस में डीएनए नहीं होता, इस रचना में किसमें डीएनए नहीं पाया जाता, तो आपको याद रखना है केंद्रक विहीन अंडाणु में, इन्यूक्लिएटेड एग के अंदर, फिर आपके परिपक्व स्तनी की आरबीएससी में, आरबीसी में इक्यावन नंबर में दूसरा ऑप्शन ये है। तीसरा ऑप्शन है एक और दो दोनों में और शुक्राणु में, शुक्राणु में तो होता है, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। केंद्रक विहीन अंडाणु, केंद्रक विहीन अंडाणु निकाला पर उसके आपके अंदर डीएनए मिलेगा वहां पर, तो इसका मतलब ये बात भी सही है। तो आंसर क्या आ जाएगा, परिपक्व स्तनी के आरबीएससी में आंसर, आरबीसी में आंसर इसको माना है, इसको भी शामिल कर सकते थे लेकिन आरपीएससी ने आंसर ये माना है परिपक्व स्तनी आरबीसी के अंदर आपके डीएनए नहीं होता है। एक दंपति जिसका रक्त समूह ए बी ओ है ने एक लड़की को गोद लिया, बाद में उनके जुड़वा बच्चों का जन्म हुआ। गोद लिए लड़के का रक्त समूह है, अब गोद लिए लड़के का रक्त समूह है तो कोई भी हो सकता है, तो यहाँ पर आंसर तो कोई भी हो सकता है, तो इसका मतलब पर्सन ये डिलीट कर दिया था, ये अव्यवस्थित पर्सन है। गोद लिए हुए लड़के से क्या मतलब है, कितने बच्चे हो जाओ चाहे, उसका जो ब्लड ग्रुप है तो आप निर्धारित नहीं कर सकते। जीरा धनिया मसाला देने वाले पादप हैं, ये बात सही है क्या? बिल्कुल सही बात, बात है। जीरा और धनिया मसाला देने वाले पादप हैं, ये बात सही है। दोनों में फल का उपयोग किया जाता है, हाँ जीरे में और धनिया में फल का उपयोग किया जाता है। तो यहाँ पर तिरपन के अंदर आंसर आ जाएगा आपके चार, दोनों कथन सही हैं। जीरा और धनिया दोनों का फल खाया जाता है, हालांकि पत्ती वगैरह भी खाई जाती है पर फल भी खाया जाता है। ये अपन ने प्लेसेंटा में पढ़ना ही है, जस्ट अभी मैंने बताया था, परंतु इसको सही तरीके से नहीं बता रखा, इसलिए इस प्रश्न को आरपीएससी ने डिलीट कर दिया था। डिलीट प्रश्न पर ज़्यादा दिमाग मत लगाओ। रासायनिक खादों के उपयोग से होने वाला रोग है, अगर ज़्यादा ज़्यादा जहाँ पर केमिकल फर्टिलाइजर यूज़ किए जाते हैं तो वहाँ पर जो होने वाला रोग है वो है मिथेनोग्लोबिनिया, ये वाला, ये सब बता रखा है मैंने। मिनीमाटा रोग किसके कारण से होता है, इटा इटाई किसके कारण से होता है, है ना, याद रखना। पारा के द्वारा किसका संबंध है, कैडमियम का संबंध किससे है, याद करो थोड़ा थोड़ा, सीधा सीधा उत्तर बता दूंगा तो थोड़ा ठीक नहीं रहेगा। तो कैडमियम है, पारा है, याद रखना। सिकल सेल एनीमिया का संबंध किससे है, हंसियाकार आकृति इनमें से किसमें हो जाती हैं, थोड़े थोड़े आपको अगर याद आ रही चीज़ें तो आपका काम बहुत आसान हो जाएगा। आगे देखो प्रश्न नंबर छप्पन, पौधे में हरित रोग का कारण है। अब देखो हरित रोग के कारण कई होते हैं, तो यहाँ पर एक से ज़्यादा ऑप्शन सही है, आंसर को डिलीट माना है। सी थ्री पादपों में सीओ का प्राथमिक ग्राही होता है। अपन पढ़ेंगे प्लांट फिजियोलॉजी, प्लांट फिजियोलॉजी में सी थ्री पादपों में जो सी ओ टू है उसका प्रथम ग्राही होता है, और आर यू बी पी है ना, रूबिस्को बिस्फॉस्फेट है यहाँ पर, ये प्रथम ग्राही होता है। The R Q of oxalic acid, oxalic acid का श्वसन गुणांक कितना होता है वो यहाँ पर पूछा गया है। और ऑक्जेलिक एसिड का श्वसन गुणांक आपके इसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा खूब है, तो यहाँ पर इसका है चार है। याद रखना ये, ये किसका है, एक कार्बोहाइड्रेट, इन दोनों में क्या वसा प्रोटीन, याद रखना। ए बी ए एब्सिसिक अम्ल के लिए क्या सत्य कथन है? एब्सिसिक अम्ल के लिए सत्य कथन का चुनाव करना है। एब्स ए बी ए एक प्राकृतिक वृद्धि निरोधक हार्मोन है, है ना, बिल्कुल वृद्धि निरोधक है ये, वृद्धि को रोकने वाला हार्मोन है। ये पौधों का गैसीय हार्मोन, गैसीय हार्मोन इथाइलिन है, ये नहीं है। इसका मतलब इसका आंसर केवल एक गुणसठ में एक आ जाएगा। साठ में देखो, वह क्षेत्र जहां दो पारिस्थितिक तंत्र अतिव्यापित करते हैं, दो पारिस्थितिक तंत्र अतिव्यापित करते हैं। कितने प्रश्न आ गए? उनसठ, बाकी कहाँ गए? ये तो साइड से डाउनलोड किया पेपर। हम्म, चलो देखते हैं क्या पता आगे आ जाए। उनसठ के बाद में पेज पैंसठ आ रहा है, इसका मतलब एक पेज गायब है, साइड से लिया हुआ है तो। पैंसठ नंबर, वह क्षेत्र जहां दो पारिस्थितिक तंत्र अतिव्यापन करते हैं उसको बोलते हैं इकोटोन बोला जाता है। हरित गृह प्रभाव से संबंधित गैसें कौन कौन सी हैं? आप सबको पता है, कॉमन सा प्रश्न है। कार्बन डाइऑक्साइड है, नाइट्रस ऑक्साइड है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, C F C L three, ये सब हैं एक नंबर वाली। शिशु जन्म में सहायक हार्मोन कौन सा है? शिशु के जन्म में सहायक हार्मोन कौन सा है आपको बताना है। कौन सा? ऑक्सीटोसिन तो है ही, लेबर पेन शुरू होता है। शिशु जन्म में एल एच का कोई रोल नहीं है। रिलैक्सिन हार्मोन जरूर है यहाँ पर, रिलैक्सिन हार्मोन होगा ही होगा, जिससे डिलीवरी की समय आएगा। और रिलैक्स मतलब वो आपके जो श्रोणी मेखला है उसको चेंज करेगा आकृति को थोड़ा सा, जिससे बर्थ में आसानी हो। और ऑक्सीटोसिन लेबर पेन शुरू करेगा। एफ एस एच और एल एच का रोल नहीं है यहाँ पर, तो ए और सी हो गया आंसर। कोशिकांग जो शुक्राणु के मध्य भाग में पाए जाते हैं, शुक्राणु के मध्य भाग में देखा था ना, शुक्राणु का अग्र भाग है, फिर उसका गिरवा है, फिर उसके मध्य भाग है, फिर इसकी पूंछ है। तो शुक्राणु के अग्र भाग में पाए जाने वाले कोशिकांग के नाम कौन कौन से हैं? माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्जी बॉडी तो अग्र भाग में था, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम नहीं है, राइबोसोम नहीं है, और राइबोसोम नहीं है इसका मतलब क्या है? माइटोकॉन्ड्रिया और सेंट्रियोल उसके मध्य भाग में पाए जाने वाले हैं। बत्तीस कोशिका भ्रूण के निर्माण में होंगे, बत्तीस सेल बनेंगी, तो एक से दो बनी, एक से दो बनी, दो से चार बनी, चार से आठ बनी, आठ से सोलह बनी, सोलह से बत्तीस बनी। तो पहला एक दो तीन चार पाँच, कितने विदलन हो गए? विदलन हो गए इसके अंदर आपके पाँच, और थर्टी वन माइटोसिस की प्रक्रिया हो गई, ये वाला हो गया।
आगे देखो, ब्लास्टोपोर युक्त भ्रूण क्या कहलाता है? ऐसा भ्रूण जिसके अंदर ब्लास्टोपोर पाया जाता है। ब्लास्टोपोर किसकी संरचना है? अभी बात कर रहे थे अपन गैस्ट्रुला के अंदर। मोरुला तो आठ या सोलह सॉलिड स्ट्रक्चर है, उसके बाद ब्लास्टुला बचता है, टेडपोल आपके मेंढक का लार्वा है। किसी अंडे में माइक्रोपाइल पाया जाता है, माइक्रोपाइल कंडीशन अपन ने बात करी थी, आपको अगर याद आ रहा है क्या, डेवलपमेंटल Biology में अंडों के प्रकार पढ़े थे और अंडों के प्रकार के अंदर कीटों का अंडा है उसके अंदर क्या पाया जाता है? सेंट्रोलेसिथल कीटों के अंडे के अंदर माइक्रोपाइल नामक स्ट्रक्चर पाई जाती है। युवती तथा संध्याचर प्राणी जो समल भोजिता दर्शाता है, शाम के समय में निकलने वाला प्राणी है और वो खुद के ही जो है वो कचरे को खा लेता है। ऐसा कौन सा जानवर है? और ऐसा जानवर है आपके खरगोश, जो खुद के मल को खा लेता है। एस्केरिस की उत्सर्जी संरचना कौन सी होती है? एस्केरिस के अंदर एच आकृति की उत्सर्जी संरचना पाई जाती है। एच आकृति की रेनेट सेल आपको याद आ रहा है तो मैंने पढ़ाया था। एस्केरिस बाकी है। एस्केरिस रेनेट सेल अपन देख देख लिया था जब अपन ने किडनी वाला चैप्टर पढ़ा था, बाकी एस्केरिस अपने को पढ़ना है। अमीबा की संकुचनशील रिक्तिका के लिए क्या सत्य कथन है? सत्य कथन आपको पहचानना है। अमीबा की कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल के लिए इसमें सिस्टोल की क्रिया अचानक होती है, डायस्टोल धीरे धीरे होता है। सीधा सीधा आंसर पड़ा है, यहाँ पर तो कोई खास नहीं है। फीताकृमि ग्रेविड प्रोंगलेटेड का अलग होना क्या कहलाता है? जो मैच्योर प्रोंगलेटेड हो गए उनका अलग होना, ये प्रश्न अपने बढ़िया भी है और अपने को टीनिया सोलियम पढ़ना भी है। तो पिछहत्तर का आंसर आ जाएगा तीन नंबर एपोलाइसिस, मतलब पीछे के जो खंड है उनका टूट के अलग होता जाना एपोलाइसिस की प्रक्रिया कहलाती है। एस्केरिस की देह भित्ति में अनुलंब पेशी कोशिकाओं की संख्या कितनी होती है? आपको लॉन्गिट्यूडनल मसल सेल्स की संख्या बतानी है और इनकी संख्या होती है सिक्स हंड्रेड। सीधा सीधा आंसर है, अपन पढ़ेंगे एस्केरिस तब उसको देखेंगे। कैंथरिडीन प्राप्त किया जाता है, कैंथरिडीन किससे प्राप्त किया जाता है? ये प्राप्त किया जाता है आपके ब्लिस्टर बीटल से। बीटल एक भृंग है, उससे इसको प्राप्त किया जाता है। कौन सा युग्म सही नहीं है? एपिकल्चर मधुमक्खी पता ही है आपको, सही है इसका संबंध तो। सेरिकल्चर रेशम के पीड़ से, वर्मीकल्चर केंचुए से, पीसी कल्चर, पीसी कल्चर तो मछली पालन हो गया, पर्ल ऑयस्टर नहीं हो सकता ये, तो पर्ल कल्चर होता वो तो, तो ये तीसरा है वो गलत है। निम्नलिखित में से कौन सी आनुवंशिक रूपांतरित किस्मों को वृहद स्तर पर उगाया जाता है? किसको बहुत ज़्यादा मात्रा में उगाया जाता है लार्ज लेवल के ऊपर, और वो किस्म कौन सी है? कपास और सोयाबीन। तो सेवेंटी नाइन में आंसर आ जाएगा तीन, Biology ह्यूमन वेलफेयर वाले यूनिट के अंदर है। Floral formula of family Poaceae, तो यहाँ पर फ्लोरल फॉर्मूला कई प्रकार के होते हैं, इसके कारण ये विवादित प्रश्न था, उसको डिलीट कर दिया था आरपीएससी ने।
निम्नलिखित में से क्या सही है? के फोर फोर फ्यूज टेपल्स, क्या बातें सही है वो आपको बतानी है। इसके अंदर देखो टेपल तो नहीं है, तो परिदल नहीं है, यहाँ पर तो क्या है बाह्य दल है। चार युक्त चार संयुक्त बाह्य दल दो वाले में ये पी दे रखा है, पी का मतलब पेरियंथ होता है यहाँ पे। सी फोर चार संयुक्त दल, सी का मतलब दल है और चार का मतलब चार दे रखा है और कोष्टक में लगा रखा है, इसका मतलब संयुक्त है, इसका मतलब तीन नंबर वाला पॉइंट सही है, बाकी तीनों गलत हैं। अरस्तु की लालटेन किसमें पाई जाती है? क्लासिफिकेशन के अंदर अपने को पढ़ना है, बाकी है भी ये। और ये क्या आएगा इसका आंसर? सी अर्चिन के अंदर अरस्तु की लालटेन पाई जाती है। केंचुए, स्कोलोपेंड्रा तथा कॉकरोच के अंदर क्या समानताएं हैं, ये समानता बतानी है। वास्तविक विखंडन पाया जाता है और द्विपार्श्व समिति पाई जाती है। सीधा सीधा अपन क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे तब आ जाएगा ये। जल संवहन तंत्र किसकी विशेषता है? ये प्रश्न थोड़ा विवादास्पद था, इसलिए इसको डिलीट कर दिया था आरपीएससी ने। द्विअरीय प्राणी जिनमें लेसोसेल्स पाई जाती हैं, लेसोसेल्स पाई जाती हैं और बाई रेडियल्स एनिमल हैं, उनका उदाहरण बताना है और वो है आपके बिरोय है, उसके अंदर लेसोसेल्स पाई जाती हैं और एक टीनोप्लाना के अंदर पाई जाती हैं। क्लासिफिकेशन वाला प्रश्न है ये। बक्कल डायवर्टिकुलम तथा प्रोबोसिस ग्रंथि किस में पाई जाती हैं? जब अपन क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे किसमें एनिमल्स का, तब आएगा ये। 86 वाले क्वेश्चन में आ जाएगा तीन नंबर का, बेलेनोग्लोसस के अंदर इस प्रकार की स्थिति पाई जाती है। वास्तविक अपरा कहाँ पाई जाती है? वास्तविक अपरा का संबंध है किससे? आपके केवल यूथेरियन में वास्तविक अपरा पाई जाती है। प्रोटोथेरिया, मेटाथेरिया और यूथेरिया अपने पढ़े हैं। शिशु जन्म के पश्चात स्तन ग्रंथियों से दुग्ध स्रावण को कौन प्रेरित करता है? दुग्ध स्रावण को प्रेरित करने वाला एक हार्मोन जो है वो आपके प्रोलेक्टिन है। प्रेरित करता है, निकलने के लिए मजबूर करता है ऑक्सीटोसिन। विदलन की दर अनुक्रमानुपाती एक बटा पित्त की मात्रा का नियम किसका है? ये नियम आपको पढ़ाया था, ताज़ा ही पढ़ाया हुआ है। किसका? वालफोर का नियम है। ये तीनों नियम भी ताज़ा याद होंगे आपके। फ्लूजर का नियम क्या कहता है, हार्टवी का नियम क्या कहता है, शेक का नियम क्या कहता है, याद रखना आपको। जियो में नामकरण पद्धति से संबंधित क्या है? विटेकर, स्ट्रिकलैंड कौन है इससे संबंधित? और वैसे संबंधित है आपके दोनों ही नहीं है। नामकरण पद्धति का कोई नहीं है। इन्होंने तो विटेकर ने तो पंचजगत परिकल्पना दी थी, यहाँ पर इनका संबंध नहीं है। कैरोलस लीनियस आता तो वहाँ पर आंसर बताते थे। क्या करना है? मैच करना है किसके अंदर क्या चीज़ें पाई जाती हैं 91% के अंदर। तो देखो बर्ड्स के अंदर, पक्षियों के अंदर ओवरी ज़्यादा नहीं होती, एक होती है क्योंकि आकाश में उड़ते हैं इसलिए। मेमल्स के अंदर कार्पस कैलोसम पाई जाती है। उभयचारी एम्फीबियन के अंदर है वो आपके टू चेम्बर हार्ट है। और इलास्मोब्रेंकिया के अंदर मछली टाइप है, तो उपास्तिल अंतःकंकाल पाया जाता है। ये आंसर आ जाएगा चार नंबर। प्रतिगामी कायांतरण कहाँ पाया जाता है? प्रतिगामी कायांतरण का संबंध देखो किससे है? यूरोकॉर्डेटा। तीन कोड पर पढ़ेंगे, यूरोकॉर्डेटा, सिफेलोकॉर्डेटा और हेमिकॉर्डेटा। इसमें आंसर आ जाएगा यूरोकॉर्डेटा। अमीबा के लिए क्या सही है वो बताना आपको। अमीबा के लिए क्या सही है? देखो जूट्रोपिक है, ठीक है, लेंटिक है, ठीक है। लेंटिक हैबिटेट का मतलब बहते हुए पानी के अंदर नहीं, रुके हुए पानी के अंदर रहता है। रुके हुए पानी को लेंटिक हैबिटेट बोलते हैं और बहते हुए पानी को लोटिक हैबिटेट बोलते हैं। ए सेलुलर है, बिल्कुल सही बात है, एकोशिकीय है, ये बातें तो सही हैं, लेकिन इसके अंदर जो आपके चार नंबर वाली है जगत मोनेरा, मोनेरा में अमीबा को शामिल नहीं करते। अमीबा एक प्रोटोजोआ है और प्रोटोजोआ को अपन किस में शामिल करते हैं? आपके मोनेरा, प्रोटिस्टा और जो दो, दो नंबर का है, है ना, मोनेरा, प्रोटिस्टा, प्रोटिस्टा में इसको शामिल किया जाता है। तो मोनेरा जगत यहाँ पर आंसर नहीं है। शार्क और पायलट मछली के मध्य कौन सा संबंध है? दोनों के अंदर जो संबंध है वो आपके कौन सा है? 94 के अंदर आंसर आ जाएगा सहभोजिता। एक को फायदा होता है दूसरे को कोई नुकसान नहीं होता। मिनीमाटा रोग देखो ऊपर भी क्वेश्चन आ गया, इसी में हो गया एक तरीके से रिपीट, तो एक तो आंसर हो गया ना यहाँ पे। तो 95 है उसका आंसर आ जाएगा एच जी की अधिकता, पारे की अधिकता के अंदर मिनीमाटा रोग हो जाता है। यहाँ की इसकी अधिकता के कारण इटाई इटाई रोग हो जाता है। जस्ट ऊपर ही पूछा हुआ प्रश्न है इसी पेपर में। पौधों में रंध्रीय वाष्पोत्सर्जन का प्रतिशत है, रंध्रीय वाष्पोत्सर्जन का जो प्रतिशत है वो केवल और केवल अधिकतम है, मतलब केवल और केवल क्या सबसे ज़्यादा है वो है 18 से 90 परसेंट के आसपास है। तो छियानवे के अंदर आंसर आ जाएगा तीन। शुद्ध जल के जल विभव तथा परासरण विभव होते हैं क्रमशः, दोनों के परासरण विभव और जल विभव क्या होते हैं? वो होते हैं आपके शून्य और शून्य। ये प्लांट फिजियोलॉजी के प्रश्न है, प्लांट फिजियोलॉजी बाकी है अभी। नारियल का खाने योग्य भाग कौन सा है? नारियल का अपने फल वाले चैप्टर में पढ़ा था, नारियल का खाने योग्य भाग है बीज और भ्रूण पर उसको खाया जाता है। अंडजनन में निर्मित ध्रुवकाय पोलर बॉडी क्या है? निन्यानवे वाले प्रश्न में आपका आंसर हो जाना चाहिए ए गुणित हैप्लोइड ही होती है ना, अंडा भी हैप्लोइड है, सेकेंडरी ऊसाइट भी हैप्लोइड है, तो पोलर बॉडी भी क्या है, हैप्लोइड है। विदलन में होने वाला विभाजन है, क्लीवेज है, उसमें होने वाला विभाजन कौन सा है? वृद्धि प्रावस्था रहित समसूत्री, डिवीजन ऑफ क्लीवेज, वृद्धि प्रावस्था रहित समसूत्री वृद्धि प्रावस्था में किसी प्रकार का विभाजन नहीं होता है। बाकी यहाँ पर माइटोसिस, वृद्धि प्रावस्था रहित समसूत्री का मतलब क्या हुआ कि वृद्धि नहीं होती सेल के अंदर, साइज छोटी होती जाती है पर सह समसूत्री विभाजन ही। कॉकरोच के संयुक्त नेत्र की इकाई क्या है? कॉकरोच पढ़ना बाकी है। और कॉकरोच के संयुक्त नेत्र की इकाई होती है क्या? ओमेटीडियम। टुकड़ों में देखता है, इस प्रकार से कॉकरोच है ना, कॉकरोच है वो टुकड़ों में देखता है, उसके बाद टुकड़े सभी को मिलाकर फिर वो एक साथ देख पाता है। तो कॉकरोच के अंदर ओमेटीडिया इस प्रकार की स्ट्रक्चर होती है, ऐसे जाली सी, ये सभी मिलकर एक ओमेटीडिया, एक, एक जाली एक ओमेटीडिया, ऐसा देख पाते हैं कॉकरोच।
हेक्साकेंथ लार्वा किसका है? हेक्साकेंथ लार्वा आपको आंसर याद रखना है फीताकृमि का। टेपवर्मी के लार्वे को हेक्साकेंथ कहा जाता है। पढ़ेंगे अपन फीताकृमि। सही कथन का चयन करना है। अधिकतम रसारोहण दिन के समय में होता है, जल संवहन फ्लोएम द्वारा होता है, कार्य की शुष्क मृदा से जड़ों द्वारा अवशोषण अधिक होता है, कोई नहीं। 103 के अंदर आंसर आ जाएगा एक। अधिकतम रसारोहण कब होता है? एसेंट ऑफ सेक सैप कब होता है? दिन के समय में। किसको काइमेरिक डीएनए कहा जाता है? पढ़ा था आपने, काइमेरिक डीएनए किसको कहते हैं? पुनर्योगी डीएनए को काइमेरिक डीएनए कहा जाता है। निम्नलिखित में से दाल वाले पौधे हैं, दाल वाले पौधे हैं वो कौन से बता रहे हैं आपके? पाइसम और विग्ना, है ना। ये याद रखने वाली बात है, कोई अलग से ही प्लांट है ये क्वेश्चन। देखो यहाँ पर थोड़ा सा उत्तर को ऑप्शन से हटाते तो मतलब क्वेश्चन निकल जाता है, ये नई चीज़ हो गई। ट्राइटिकम, ये यहाँ पर गेहूं की बात आ गई, जिया मेज मतलब मक्का आ गया, तो ये ये दाल नहीं है, ये दाल नहीं है, ये दाल नहीं है, तो फिर यहाँ पर पायसम से टाइम वाला हो जाता है। केंचुए के अंडाशय स्थित होते हैं, केंचुए में अंडाशय कहाँ स्थित होते हैं वो याद रखना है, तेरहवें खंड के अंदर है। पौधों में बिंदु स्राव होता है और पौधों में बिंदु स्राव की प्रक्रिया के लिए आंसर याद रखना है पत्तियों के जल रंध्रों के द्वारा होता है। अनुशंसी डीएनए का एक उपयोगी साधन है अनुशंसी डीएनए, पढ़ा था अपन ने सैटेलाइट डीएनए, जब अपन ने क्या पढ़ा इलेक्ट्रोफोरेसिस पढ़ा तो आया था वहाँ पे अनुशंसी डीएनए है, उसका संबंध किससे है? न्यायालयीय विज्ञान के अंदर, फोरेंसिक साइंस के अंदर इसके द्वारा पता किया जाता है किसी सीक्वेंस का। केंचुए किन खंडों में सूखों का अभाव होता है? केंचुए किन खंडों में सीटी नहीं पाए जाते हैं, बाकी पूरी बॉडी के ऊपर केंचुए में इस प्रकार से, बाहर की साइड में इस प्रकार से ऐसे सीटी नामक स्ट्रक्चर पाई जाती हैं, पर एक स्थान पर नहीं होती। किन किन स्थानों पर नहीं होती वो बताना है यहाँ पर। 109 के अंदर देखो, प्रथम में नहीं होती, द्वितीय में नहीं होती, प्रथम तेरह खंड में तो होती है और चौदह पंद्रह सोलह में नहीं होती, तो आंसर आ जाएगा ए बी डी। निम्नलिखित को सम्मिलित करें तो गलत का चयन करना है, किसके अंदर क्या चीज़ पाई जाती है वो यहाँ पर क्या करनी है आपको चेक करनी है। देखो खर्रा क्या है इसके अंदर, लिरिक्स पाया जाता है। कबूतर, कबूतर के अंदर क्या है, सिरिंक्स है। मेंढक, मेंढक के अंदर क्या है, ध्वनिकोश है, तो ये आवाज़ निकालता है ना। अब ये एक, एक भी याद के याद रह जाता ना तो यहाँ से आंसर हो रहा है, आंसर हो रहा है। और कॉकरोच के अंदर गुद लोम पाए जाते हैं, ये आंसर आ जाएगा इसके अंदर। निम्नलिखित में से किसको भारत का राष्ट्रीय जलीय प्राणी नाम दिया गया है और भारतीय राष्ट्रीय जलीय प्राणी किसको बोला गया है? गंगा नदी के डॉल्फिन को। ये प्रश्न वैसे भी इंपॉर्टेंट है, आपकी बार के लिए भी याद रखना।
इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी में उपयुक्त इलेक्ट्रॉन की तरंग दैर्ध्य होती है, ये क्वेश्चन डिलीट हो गया था, सही नहीं था। गलत जोड़े का चयन करना है, गलत जोड़ा यहाँ पर नहीं, ये तो क्या था इसमें, तो क्यों हुआ ये डिलीट कर दिया था, चलो इसको गलत जोड़े का चयन करना है। 113 वाले प्रश्न में गलत जोड़ा क्या है, देखो गेंडा कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में ही है, ये तो जोड़ा सही है। हाथी है पेरियार में, ये भी सही है। कस्तूरी मृग केदारनाथ यहाँ पर खूब ज़्यादा मिलते हैं, ये आपके जो कस्तूरी मृग। और शेर है वो सरिस्का के अंदर नहीं है, तो तीन नंबर यहाँ पर गलत हो जाएगा। शेषांचलम जीव मंडल की स्थापना कहाँ और कब हुई थी, ये सब प्रश्न फिर भी आ सकते हैं, याद रखना इनको। ये है आंध्र प्रदेश में 2010 के अंदर। भारत में प्रोजेक्ट टाइगर, ये वाइल्ड लाइफ वाली यूनिट है ना पीजी में लास्ट वाली, उससे संबंधित प्रश्न है। भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब हुई थी, ये प्रश्न दो बार आ चुका है, एक first grade में, first grade में दो बार आ चुका है, तो इसको अभी भी याद रखना है, फिक्स याद रख लेना, एक अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर, एक सौ पंद्रह में रट लेना ये डेट। पद्धति जिसके द्वारा विभिन्न कोलाइडी पदार्थों को उनके मिश्रण से अलग किया जाता है, विभिन्न कोलाइडी पदार्थों को उसके मिश्रण से अलग करने वाली पद्धति कौन सी है, आपके इलेक्ट्रोफोरेसिस है। टीईएम ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के लिए क्या कथन सही था वो आपको यहाँ पर बताना है। क्या इसमें प्रकाश के स्थान पर इलेक्ट्रॉन का उपयोग किया जाता है? बिल्कुल, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के अंदर तो इलेक्ट्रॉन का उपयोग किया जाता है। इसमें ग्लास लेंसों के स्थान पर विद्युत चुंबकीय लेंसों का प्रयोग किया जाता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक लेंस का उपयोग किया जाता है, बिल्कुल। इसमें वस्तु को सीधे आंखों से नहीं देख सकते, नहीं, पर्दे पर देखते हैं। तो यहाँ पर आंसर आ जाएगा ए और B. Correct for golden rice, golden rice के लिए सही बात बतानी है। गोल्डन राइस के लिए सही बात क्या हो गई कि बी कैरोटीन युक्त चावल, बिल्कुल विटामिन बी कैरोटीन युक्त मतलब विटामिन ए पाया जाता है इसके अंदर, इसका रंग पीला होता है। ये चित्र भी दिखाया था मैंने आपको। ये एक जीएम चावल है, जेनेटिकली मॉडिफाइड चावल है, तीनों बात सही है। तो ए बी और सी तीनों यहाँ पर 118 के अंदर हो गया। हाँ 119 के अंदर निम्नलिखित में से एक निदान पद्धति है, डायग्नोस्टिक टेक्निक कौन सी है, 119 में आपको बताना है। एलाइजा, विभिन्न प्रकार के रोगों को जांच करने के लिए एलाइजा टेक्निक क्या है, डायग्नोस्टिक टेक्निक है। ये दोनों माइक्रोस्कोप के प्रकार हैं, टीईएम और एसईएम। जाइमोजन, जाइमोजन क्या है वो आपको बताना है। तो 120 वाला जो प्रश्न है उसका आंसर आ जाएगा कुछ नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पर प्रश्न को डिलीट कर दिया था आरपीएससी ने। इस प्रकार से वो एक टुकड़े रह गए थे, उनको देखते हैं कहीं आगे डाले में तो है, वरना वो क्वेश्चन नहीं है आपके पास। अगर पुराने पेपर हैं तो वो देख लेना, तीन चार प्रश्न हैं, बाकी एक एक ऐसे पेपर हैं। इन पेपरों से प्रश्न रिपीट होते हैं, इसलिए मैं एक सीरीज लेके आ रहा हूँ। चार तो ये first grade के आएंगे आएंगे और भी कई पेपर आपको उपलब्ध करवाए जाएंगे। धन्यवाद।